नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखल नियूज आज दखल नियूज पर बात करेंगे योग की योग की बात हो पवन गुरू का साथ हो तो योग को समझना थोड़ा आसान हो जाता है मैं आपको इन्टिडियूस कराती हूँ पवन गुरू योग योग अचार और सबसे वड़ा है कि आपके शरीर को आपके विचारों को आपके सिस्टम के दूसरे से जोड़ा हमें शरी के दो पार्ट होते हैं एक मेकनिकल और एक आटोमेटिक अगर हम प्रापधंग से योग करते हैं तो आप इसको तारत में बिठा सकते हैं आज के परिवाश्य क्या ह तो योग हो गया है आज के समय में चल्रा हुआ है योग इस सिफिक एक साइज है जिसका रिगर सिफ 30 परशंट से ज्यादा नहीं है योग जो हमारे हजारों साथ चला रहा है कि अपको अपको स्लो करना है और आज कल क्या है कि हमको कोई ना कोई बिमारी देती है तो हम आते करने अपको चल्रा प्रियव कु मुष्म काता है इसेलों इसेलों अपको अपको योग सिफिल गाते तो अब थों शुरूद अबे कर दोत अजिभ पड़ती है अँ कि दॉडर, प्र विया झाले आते है अंपको आख यूजिच्ट के नहीं करते है उनको सुदाने के बहुत बहुत बिमार हो जाते हैं या उनको कोई हेल्स इशू होता है तभी वो योग की तरफ भागते हैं यह को सही आपने बाज बताई है हमा पास इसे लागड़ों के बेले चार सु लोग पढड़ ए रहते थे थे अब तो लागड़ों के चिकन सब गड़ गड़ हो गया उसमें तो लोगों के चलने से चार्ड तीन सु नभड़ों के होंगे जो कहने की बिमार हैं डॉक्टर ने कहा है या इलाज किरा करके ठग गए तो लोग भी ट्राइ कर लो उल्धंक से आया है हम किसी एक किसी बच्चे या किसी यंग वाले लोग किसी से बोलें कि आपको योग करन है तो यह तो बिमार लोग का है मेरे को तो जरूती नहीं है लेकिन करोना में यह हुआ है कि लोगों की योग से दोस्ती हो गई है अब मेडिकल वाले वी समझे लगे है कि योग करने से युमिनिटी स्टॉंग है आपको एक ची और बताता हूं कि इस करोना कारेकाल में हम से जितने जुड़ू है लोग थे यो लगातार हम लोग के साथ कर रहे थे आनलाइन अफ्राइं जो कर रहे ते सब ट्रेस्टी जीरो परसंट हुआ हुआ होगा लेकिन जली लोटके आगा है विकुर नॉर्मल है वही उनकी पज़िवार के अधर मेंबर है जनको को करोना कोई चला गया योग का सबस्वड़ा बेनेफिट जो अभी सब को मैसूस हो गया है योग और जिम दोनों में यंग एज के लोग बहुत कंफ्यूज रहते हैं योग करे या जिम जाए तो आपको क्या लगता है कि योग और जिम में डिफरेंस क्या है लोगो को कैसे समझ मैं कि अगर आपको बता हूँ कि अगर आपन हेल्थ के हिसाब से साइंटिविक ढंग से चलते हैं तो योग का नंबर बन पर आता है दो नंबर पर आती है डाइट जो हम घर में जनकी बार चलते रहते हैं थर्ड नंबर का आती है वाग क्योंकि एक समय बार जाम बुजुर के चल बेनी पाते हैं फूर्थ नंबर पर आता है स्पोर्ट आप देखे जाए सचिन तंदुकर हो चाह सानी मर जाओ एक समय के बार उनको रिटार्मेंट लेना पड़ता है और कम एज में रिटार्मेंट लेते हैं उसके बाद बाते हैं कि आपके जीम एक एक्टिविटी नीचे काफी है तो कि योग आप जीवन परियंद कर सकते हैं आज हमें एक व्यक्ति से बोलें कि आप तीस साल के हैं तो योग कर सकते हैं एक तीस साल के जिम कर सकता है एक नबे साल का क्या जिम कर सकता है नहीं कर पाएगा उसको तब रिटान होना पड़के लेकिन जब उस अधार किसी taps kaip बàyक बोल ahi, भिट lut suprem, भिड़ योड़ दी हाँ जग गन्हाओ फोग झारा ठी किग को योगौ भी बहुरोग अपना लिया स्यूच्परी वो करते भी एक सिस्टेमितिक स्टाइंटिभी दंग से करते हैं आपने हाँ तो बिलगुल सब भग रहे हैं तो हम भी पीछ भग रहे हैं और फिर अभी कली एक बच्चा आया था किला है तो अभी तीन-चार महने लाउड ने जिन चूड़ गया जिन चूड़ गया बीस क्लो करते हैं तो एक स्टाइंटिफिक तरीका अपनाई है उसमें ज्यादा कुछ करने की जरूत भी नहीं आप लाइफ को एंज्या कर सकते हैं आप बेमारी को भी कंट्रू कर सकते हैं और अच्छी लाइफ को जी सकते हैं पवनकुरू जी हमको बता रहे थे कि जो योग है वो कि देशों से जा जा के लोट के आ रहा है हमारे यहां भगवान श्रिफ पो योगी कहा है भहत पुरानी परंपरा वेखिग जो भगवान शिब जो इनने से निद ने इनके अदर भागवान शिप पूरा इनकों आप है और आपने देखाओं जितने योगी हैं वो इनकी उम्र अच्छी रेती है उसके बाद बीमार नहीं पड़ते हैं बाद आप जो बॉडियर माइंड पर कंट्रोल बना रह आप यह देखिए, इंदरा गांदी भी करती थी, तो हम को आज़ कल क्या हो गया है, कि हमादा पैसेंस कम हो गया है, तो हम शौर्टकट की तरब भग रहे हैं, वो शौर्टकट घुमाफ़ा के बापस हम कहा लाके छोड़ता है, कि हम आगे बड़ ही नहीं पाते हैं, तो मैं सबसे यह कहना चाहूँ कि योग को जीवन में वैसे ही अपना है, जिसे खाने में नमक, आपते में चार पास दिने करें, दो दिने पूरी अच्छी लाइफ को एंजोई करें, और अच्छी लाइफ को जीएं, और योग हमारी दुनिया आज जिसके पिछे भाग रही थी, कि अमरत कैसे मिले, तो ये योग अमरत है, जिसको पूरी लगवा दुनिया के 200 कंट्री अपना रही है, तो उसको हम अपना एच्छी दंग से उसको हम एंच्छी लाइफ को हम जीएं, योग पे हम बात कर रहे हैं, मैं एक चीज ये जानना चाहते हूं, कि आज की डेट में लोग योग की तरफ तब भागते हैं, जब उनको एवीवेट हु जाते हैं, उसने का बीस किलो बजन बढ़ गया, मुझे कम करना है, लॉर्मली लोग बजन कम करने के लिए योग की तरफ भागते हैं, तो कितना कारगर से दोता है मोटापे को कम करने के लिए योग? देखिए में इसक्या आपको एक उधारा नूट देता हूं, कि हम मोटापे को के पीछे भाग रहे हैं, मैं पास अभी एक किसी डॉक्ट साब के थो एक मैडम आई थी, वह पालों कि जिते डॉक्टर के साब मैं पास आते हैं, कि वह हम एक साइंटिवी ठंक से कराते हैं, योग औ डाइट, एक्से कुछ निगराते हैं, कि वह वाई थे, तो मैंने पूछा क्या दिक्का दे करें, कि अजिए से कुछ दिक्कात नहीं है, मुझ को योग जोएंड को एक फर्म भगने के लिए टिया, कि अजिए सर वह थोड़ा सा मुझ को बीपी की प्राप्लम है, तो मैंनका आपकी बीपे कंट्रोल हो जाएका तो एक डॉक्तर से मिलते रे रे तो मेडिसिन आपकी आगी आगी साथ कम हो चाएगी प्रिकलेन जब का थोड़ी सी शुगर की बादम है तो मैंनका यह भी आपकी ठीक हो जाएगी एजी कान यह बढ़ती गई उसके लिए अग मैं एक चीज बताना भूल कि मुझको एक एक अटेक भी पड़ा है। मैं को आप थोड़े डेंजर जोर में चले गए हैं। मैं को फिर भी आप डॉक्टर को फालो किजिए योग डाइट हम फालो करेंगे आप उनको हमारा बता दीजिए। मैं एक चीज बताना भूल गई आपको कि मेरा डाइलेसिस हो रहा है। और डॉक्साफ ने इसपेचल आपके पात भीजा है मुझको अब तो कहानी भूरगवड हो पई है। लेकि इस सर में इसनम मैंनेज कर लोंगी आप तो मुझको सिर्फ दूबला कर दीजिए। अब आप सुचिए। शेद्मान का डायलिसित में क्या होता है कि आपका समय कम बचा है। यह भूत हमारे में सबार है। इसका बहुत सरल तरीका है कि आप अपने डाइट पे थोड़ा बैलेंस करें। यह एक्से है कि अपने लिमिटेड नहीं करें। फ़य कोई ऐक्सरी कुछ नहीं करें। आप को ज़एसे हम भी झाला करते हैं। कि हम पढ़के छिलिए हम को काथणी खायी है। तो अमने काथणी क्छोरी काने कम कर ते लिए लांच छाफरा एं। कर देती हैं herum की जरुटीस देही को गुलाव जा उन हाली है घाहले तो कि जरुटी को कर देदा करें है DIRE आम पर करते हैं कि कि चाथ भी मारो कि जुट्यान बाद भी खाते हैं और आपके मौटावे भी कंट्रोल हो जाएगा, आपकी बिमारी भी कंट्रोल हो जाएगा और आपकी कॉलिटी लाही बढ़ जाएगा, हमने कई बिटियों के वजन 30-40 किलो बजन घटवाएं, सिर्फ डाइट पेटन चेंज किया है, और योग आप हमारा देखें कि उनको सरल कि पंदरा देखें के बिटियों के बिलेगा, लिकि मिलना चालो हो जाएगा, मैं आपने सरल योग की बात की, हम बहुत सरल योग कराते हैं, 20-30 किलो तक बजन आपने अपने अपने गड़कें को ताम करा है, अगर मैं कहूं कि मुझे आप एक दो ऐसे आसे आसन अभी बता चाहिए, ब्रेन को चाहिए, ब्रेन को समझाना है कि यह हमारा स्थाहिए, यह हमारा गलत है, लेक आसन मता रहा है, इसकान में सूर नवश्कार, यह संपो योगी क्रिया है, अगर आपको कोई प्राब्लम नहीं है, बाड़ी के पेट को भी घटाना है, अपको हाइट को के आपको बताते हैं, वन, में स्टेफित, तू में हाथ उपर ले गए हैं, बाड़ी को पीछे हमने बेंड किया है, थ्री, बीस उंगली हमने एक सीद में रखी है, फोर, लेफ्ट लेक को पीछे ले गए हैं, फाइज दूसरे पर को पीछे ले गए हैं, इसक्स आजे जु लेफ्ट लेग दोनों हातों के बीछ में लाएंगे, तैन दूसरा भी सामे लेकर आएंगे, बीस उंगली एक सीद में, लावन और ट्वेल, यह आधा चेकर रुबावे से हम राइट से करेंगे, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, शिक्स, सेवन, एक्स, यह एक चक्र हुआ है, ऐसे मैक्जिमा हमको पांच चक्र ले जाना है, हमको किसी को देखा देखी, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, आगे हमको प्रोब्लम को बढ़ता है, तो पांच चक्र आप कर रहे हैं, तो आपकी बॉड़ी भी फिट रहेगी, माइन भी फिट जाए पर इस सबस्क्र लेड़ी लागी होग और लाइट बढ़ भी जाएगी अगर उसके लिए हमको एक उव एक प्रानायम कर भ्दियास करना है जिसका नम है ब्रहमरी, ब्रहमरी किया होगता है कि हमारे ब्रेन को प्रोणना तियार करता है, मोटे तो सभी होती होती हैं, तो वह हमें है कि ने मैं फिट ओ, फिट मुझ को रेना है। आज मेरेके पचास साल है तो पचास को मैंटने करना है। पचास से बीस का नहीं हो सकता. लेकिन पचास से मुझे सब्सक्राइब जाना है। एक प्रणाय मैं ब्रहामरी. प्राइमरी स्टेज, अंग उठे से कान के रखेंगे और आगे लाके ऐसा बंद करेंगे लंबी के लिए सांस नासिया से लेंगे, मुझ रहेगा बंद हमारा और गुंजा झाल, प्राइमरी से अजिए सेलिगे लेंगे, मैं बंद हमिनी कोशा है, इसके अगर आप दस चक्र करते है तो हमारे ब्रेन पर कंच्रूल आप बढ़ता है ऩुछ कंड़न कर दहाज कि निन्ध हो, अभनेरे गुसा हो, तेन्षन हो, आपटी जनेटिक बिवारिया हो या पृब्रें आपका ट्रेंड उनकर ट्रेन हो जब आपान ही आपका आपका ट्रेंड आपकी अर्गंस भयारे है यह तो जरूर करना है यह बच्चों के लिए भी फाइदी वाने है कि उनका जो इंका सुझटरेशन जो भीक हो रहा है, आज का जितने हम अवाद जितने अवाद जादे चोटे जारेड़ा है, जब की दिक्कात है, गभरा हाथ भेचेनी, जॉब कड़ रहा है, जॉब का जॉब से निकाल दिया है, तो यह आपकी हेल्प करेगा, क्योंकि यह प्राब्लम है, कोई अपनी तो इस नहीं है, पुरी दुनिया की प्राब्लम है, तो जो दुनिया के साथ हो रहा है, तो थोड़ा पैशेंस रखे कि हम करेंगे, तो यह हमारा समय निकल जाएगा. नेक्स करेंगे इसका नाम में, योग, मुद्रा, दोनों हाथ ऐसा पिछे ले जाएंगे, धीर धीर हम ऐसे आगे छुटेंगे, तो यह सांस लेते हुए हम बापास है करेंगे, इसके पांच राओं करेंगे, तो हांस का प्रेट की सारी प्राब्लम साल बहाएंगे, गाइसे सो, कांस्टिपेशन हो, मेटर पालिप्राइप, शुगर की प्राब्लम हो, साथ में ही जो हमारी एक प्रम्जोरी है कि मिर को इसके भी जुरिया ना है, जुरिया भी लाइफ में नाहीं नाहीं है, यह मैलाओं की बहुत बढ़ी समुझ है आपने कम की कि जुरिया फाइदा करता है, किड्नी में फाइदा करता है आपको, इसके लावा आपके जो थाई मसल भी पूदी उसको भी फाइदा करता है, आप योग गुरु की एक बात बहुत ध्यान से पकड़ लीजी कि कोई भी आप योग का आसन करे या कोई भी एक्सराइज करे उसको ओवर करें, लिमिटेट करें, कम करें, लेकिन करें जरूरूर। इसके लावा और कौन से व्यायाम या योग की साधना है? इसके लावा यसे ये मैंने बदाए इसके एक सीरीज होती है, मैंने खाले इसका एक पार्ट बता है, दूसरे पार्ट में आज यहाँ ही रखते हैं, तो यह मैंन पैट की प्रॉब्लम सेवंट एटी परसंट हमको रहती है, यह उसको साल्व करेगा, करना सिफ आपको इसके रिस्मांस करना बंद कर जेती है, क्योंकि उसको ज्यादा दोस्के आसर परोगी तो हमको कम करना है, जो गायनिक प्रॉब्लम के साथ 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 सर्वाइकल में भी फाइदा करेगा, आपके पेट को भी कम जरेगा, और आपको हिप को भी बैलेंस करेगा, बैली फेल परोगी घटाएगा और अच्छा आसने, जिसका नामे शुक्त बजरासना, बजरासने बैटने के बाद भी जरें पीछे लेटेंगे, एक तोणी को जोमे से टच करेंगे, और दूसरी पॉनी को जोमे से टच करेंगे, और सर को नीचे लियाएँगे, और बाद में दौनों 13 छेकर एक मिट ढौित झाती अग्य कर दो है हमारी जो भी मसल पुरी छूचेती है तो हमको थाई मसल मखडिल अजिग वह जफना ही कि भीले दिर दिरी भीले भापके उठेंगे कि ऊठें उट झात प्रावम पॉजि이션 में है इसके लवा एक आसन होता है इसको बनते है हम साइक्लिम वो क्याँचिछिने के बन जासे वा कि लेतने के बाद यसी पेर को पह साइक्लिס चलाते हैं आसे आप साइक्लिक चलाना है तो एक मेने आपके स्टड़ी में साइक्लिंग उताई थी, वो केसे करना है, दोना सरक लिंचे रखेंगे हैं, और पैर कैसा खुलेंगे से हम साइक्लिंग चिलाने हैं साथे के, बहुत ही सरल है, दस करिये, बीस करिये, बढ़ाते बढ़ाते हैं, आप दो एह हफते में पचा कर लिए, यसे करते-करते, मैक्जिम उसको सो बार से जादे नहीं ले जाना है, तो मैक्जिम प्रॉब्लम आपके साल हो गई, इसके लाबा आजकल दूसरा है कि हमाई फिटनेस लेपर और अच्छा करने के लिए, एक पैरो के सर्किल होते हैं, लेटने बद अपने से पैर क करता है, पैरो से करता है, एक वोल्ड वेक्ति को देखिए, और वाश्रू में जा पारा काप, कबडे चैन नहीं कर पारा क्योंकि यह मसल वीक होगे हैं, तो हमको हमारी इंटर्नल मसल से उसके लिए हम पो जरूर परना है, वो जब आप करेंगे तो आप वो यह भी दिक्कत एक हमारे वजन को घटाने के लिए एक है पेरो के सरकेट, वो कैसे करना है देखिए, लेफ टेक्टे से सरकेट रहना है, यह एक कलाववाइस, और फिर हम इसको एंटिकलाववईस, अब एसे ही राइट, और दूसरा है कि जो मेरी उम्र है या मुझको जो बिमारी है उसको मैं सुविकार करूँ कि वही मेरी बचास साल है या तीस साल है मुझे बीपी भी हो गया है मैं को हार्ट प्रब्लम भी हो गया है इसको योग करना है योग करना है यो येस्म एर गटा राएट नुटर करना है ये मेरी दूकर कर ट्रिटमेंट है twitter कर्णन आव जें को नार्म अल्व लेस जीनिए वह ऽोचन है कि तो हम अब योग चालो किया है तो दबाद कर दें अब अपालो कर दें है अब आड़ यगार चीज होती है हम वो तो डाइट गला उब बन कर देंगे अब अब आख एगे तो एग विर्था घो निख रहे थे हम अब अब एगाना चाहते साफ निख टुर चाहर थोगाना योग प्रापर करना नहीं है, फिर हम बोलेंगे साब, मेरी किस्मत में असा था, अब किस्मत कहां से आगई, कर तो आप ही रहना साथ, तो हम को जो अमुल शरी इश्वा ने दिया है, इसको अब बचाना है, तो आप दिन में कम से कम आपको 45 मिट जरूर देना है, हटे में पा थाल। अब कर दो है, हम अब नातीया है, तो अब एक चीज में आप से जानना झाहँ है, युवा अः एक ज़ नशे की तरथ दोड़ु Quindi और नशे की तरफ दोड़ ए है, तो नशे से इनको कैसे दूर किया जाए, क। कॉन सा आसा ऐसान इसे करवाए ज़ुई जो एकागर बार्णायम प्रणायम बिग बॉस भी बॉस्ट अर आमने अच्छे रंग से कल लिया उच्छे इसको एक माझ जी इसकी इसकी लिमिट कुछ नहीं है आफ को मैंनकर लग शुचका होरा है कि हमरा व अपक्त हो लाเรिये हुआ है हम कोई टिकत होरी है हम कोई टेंशियू हरा आप सोने से बले बिस्टर भिस्तर नहीं कर लीगी यहींकि बढये लिगया ब्रें झालम का एको इसकी बन्होई आप रहा है कि लग अबंद हो कि अईकी के अधोन भेरादाल राजी आप जाना आजी आजीर सवफ और भाहर आजीते ना किसे से बादची ठाला ज् upward कर समझते युटर। diesem तो बाहर प्रोट्चंता प्रोट्व मdetermशनखा थे घड़ करने लिख समेवेन आजी मिलने नहीं तो उस सी टेल मेडिटेशन बहुत रगाखे होते हैं सबसे बेस्ट है कि आप कोई भी एक म्यूजिक चला दीजिए क्योंकि मेडिटेशन में हम को मन को एकागर करना है अब वो चाहब ओम का चला सकते हैं नहीं तो कोई इस्टुमेंटर कोई फिल्मिक आने चला सकते हैं अब चला के आखे बंद कर आप बैट चाहिए आपकी उम्र मांगे जाली 10 साले तो 10 मिर तो आपको कम से कम बैटना है 20 साले तो भी 10 मिर तो मिनिमूम आपको बैटना है तो दीर जेरे हमारे पर नियंतरन होते जाएगा वर साल, खाना होते लूटविल फिल्ली तो साथन करूओा एपने साथ एक आलोचन ठाहिए ज़ो अपकी गल्तायों लेख झाली झाले लुटाइगा हमें सुध हुँद हो जल्ली उताए हम ना दोस्त रखटेगे ना झालोचन रखड़े eaten arada तो सुधार की जाइश जाएश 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 तो ऐसे में महिलाओं के लिए कुछ श्पेशल योगासन? देखे बात है पीजया बर्गर भी हमारी भीटिया है उसकी कोई मनाई नहीं है लेकिन आपन्दे दिन में एक बार खाया तो आप बाकी दो तीन दिन दिन बाड़ी को नॉर्मल डाइक में चाहिए आज जो बजन आपने प्लस करा है वो दो तीन दिन में मानस होता है हम करते money, भीज़ पाइल hani तो पड़ सो गया, तो वो तो फ्मर्सों केुए प्लस लेक, वो तो प्लस हो गया तो वेट भड़ता है और वेट भड़ता है तो हम वेड बढ़डा है में ज़ो सिदक आप सांस नहल करके गर्दन को उपर करेंगे और सांस छोड़के धीज़े नीचे लिखाएंगे उपर नीचे बनागे हमने दो राउंड करेंगे इसे 20 से 25 राउंड करेंगे तो कोई भी गाantes problem हो घ्युंद ओभी ऊस्ताल भी इसके लावा सरवाइकल मन फाइदा करेगा इसके लावा बने फायदा करेगा पोजन港ें शोल्डर मन फायदा करेगा बटाइगो मं फायदा करेगा बैक प्रॉब्लम के आप बता रहे हैं, लगभग लाइफस्टाइल आजकल यह हो गया है कि पूरा-पूरा दिन कंप्यूटर के सामने निकलता है कुरसी पर बैठे वे, बैक प्रॉब्लम लगभग 70% लोगों को बनी रहती है, उसके लिए कौन सा एक सिंपल योगा से उसके आप अगर पानी पिते जाएं तो आपको वाईशों बार पर जाना पड़ेगा, नहीं पर जाना पड़ा एक राउं लागे बापर बापर बढ़ेगा, तो भाईब मुसल वो डएड हो लिए हैं, जब मुसल ड़ेड हो तो फिर हमको लोड़ पुरा सा बेक ब्ग बंग प्य लिटने के बार हाथ इसे रखेगे चाना पने गरदन को ऐसा उपर कर दिया, जब इसमें आपके थुड़ी चर्टी सी प्रैक्टिस हो जाए, दस यके फिर हाथ को पर जे सः इसा उपर कर दिया है कि अभी कि अपनी गाम भी कर जपादक बम पहुत भी करते हैं, यह हर्ट के लिए भी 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 मोड़काश कर लिरी कर अपकी हम को सब्सक्राइब करना हैंपों, जब करेंगे तो ही हम्को रेल्टमी पाएदा पाईगा है, तो जह अवी कुछ लोग क्या क्रते हैं, यह कुछ ल एट पिता या भुजर्ग डादा दादी योग करना चाहते हैं लिकिन चुकि भुजर्ग है थोड़ा डर बी लगता है उसे कॉन से सिंपल योगासन है साधारन से जिस मेहनत जादा न लगते हैं वो बहुत असानी से कर सके और अपनी आयो और वढ़ा सके हैं योग असन में योग प्लस असन, जो हम आराम से करते हैं, योग असन में कभी भी अगर अच्छी आप जगा जाएंगी, कोई भी आपको हाथ लगा के नहीं सिखाएगा, हम आपको मारदशन देंगे, आपकी बोड़ी और माइंड जित्ता काम करेंगे, उत्ताफ करते योग असन में बेट आपको हाथ पर खीच रहें, योग असन एक तो सरल चीज़ और करने की कोई उम्र नहीं होती है, दूज़ा है जो आदमी सोचना बंद कर देता है वो बजूर्ग जाता है, तो हम को जब तक है तो हम तो कोई बजूर्ग नहीं है, अब सोचना जब पन स यह उपने मोड लिया, नहीं मोडा तो भी चला, हमने ऐसे लेफट से साह से नहील करी राइट से इसको एज़ा कर दिया, तो राइट से लेफट से बाहर निकाल दिया, इसको आपको 5 मिट करना है, यह आपको साइनस हुआ, माइगरेन हुआ, हाई बीपी हुआ, हार्ट प् क्योंकि हमारी श्री जो नारिया है, 72,000 नारिया है कुरी हमारी, उसको इस्ताफ कर लता है। उसे पांच मिटे आपको करना है। तो और आपको जादू की तरह रेल्ट आपको मिल गया है। उसके जो आसन मिन अभी बता है, बच्छंग आसन उसके सपोर्ट कि यह भी हमारे बुजिद को कर सकते हैं, मारजरी आसन भी कर सकते हैं, इतना भी वो कल लें, तो उनको कोई जरूतनी बड़ेगी, तो दूसरा है कि वो मुओन जरू कर यह, पानी भी पिया है तो खुद ग्लास से पानी लाकि पी ज़ाएं, तो उसे मुओन हमरा होता रहता है, हम एक जगा बैट जाते हैं, मुओन बंद कर देते हैं, तो हमारी बॉड़ी एक डं वोते हैं, खतामने लगता है है। दिन के बारा गंटे लगभग लोगों के मोबाइल पर निकलते हैं, ऐसे में आखो की समस्य आजाती है, बच्चे गेम देखते हैं, और भिंगापन जैसे बिमारी उन बच्चों में आजाती है, तो आखो के लिए क्या आशन है? आखो के लिए को सबसे अच्छी की लिए बत अब जिसका नाम में सिंग की लिए, वह भी अजाब ली अच्हों के लिए तैयdedकों के लिए फाइदे मंदे जाम के लिए एई त Woolी गणे अखी भी क्रावब्स है, फमहिए नसाग दृस्टिकों सम्हने पेफेश है, को सबसाव हमने गर्दन को थोड़ा बाहर करा है जवान को निकाला में बाहर आसा ऐसा ऐसा आपको पचास आजना है शुरू में कि आपको गल्ला तर्था ड्राइ हो जाता है लेंगि धीर देर हम भीचे ले जाते हैं इसके लाबा कि आप करता है कि सामने आपकी जो टेवल पर या कमरे म हमें कोई ग्रीन पाइंट एक बनादा आप कोई भी ग्रीन इसकेटन से उसको आप लगातार देखो तो धीर देर देर आपके पल के जैसे 10 सेकंड में जफ़कती थी वह 15 सेकंड हो जाएगा इस आफरा टाइमिंग उसका बढ़ता जाएगा तो हमारे जो आपको में आईव लगाता हम उसकेटन हम फित जोनादा इसानध पज़ती है कि अपाता है लोकी की सबसे एफ जरू बनाएगा भात बानाएगा जोड़िका लोका कि तो एक ज़ित मने योग धर हमेगे पर एक जीज जा पार बार फोकास कर रहें कियो को तो करें लेकिन उसकेंड कर दिए आपसे टाइट की हम बात कर रहे थे आप बता रहे थे कि लौकी की सद्जी माई ज़रू बनाएं जो बच्चे को बिल्कुल पसंद नहीं होती हैं। मुऊं की दाल ज़रू बनाएं जो बच्चे धूर रखते हैं और पड़ेट छोड़के चले जाते हैं। मुं की दाल और लोकी के अलाव़ा माय ऐसे और क्या बनाई जो बश्चे थाली की अप्रट ओगे। पार जिलता के निली जांए भी ने साथ को बता हुँ कि गोली बनाती है. जो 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 आप बैसिक चीज खिला रहे हैं एक बार उनका टेस्ट को डिबलब करना है चाहाँ मां की दालो चाहा आटवर की रालो जो बहुत बृव्च्च एक जो बीड़ी है ही शूप ऑगे務 में नग सबस्व एंप सूप आपकेज़ करना है उर जहां एक हमते कोशिश करे तो बच्च्कों को अच्छ लगके लगने लागता है आपने जिनकी वान झाया हो लेकिंगे एक हमते कोई छीज को खाये हो इसमाद में लगवाग तीन हजाते जाते होते हैं। जमान में टेस्स को पर ले जाना है। लेक्ट लेजाना हैं। उसको फिक्स है कि छोले बटोरे खाना है, पीचा बर्गर खाना है, वो नूडल्स खाना है, उसको फिक्स है, उसी मट्टेस डेपलोप ते, इतार रोटी की तरफ तो गई नहीं नुसका. अभी कोरोना काल था, कोरोना काल में बहुत सारे लोग अस्पताल में भरती रहे, इस्ट्राइड और M.D.C. वो जैसे इंजेक्शन सबको लगे और पूरी दिनचर्या उनकी खराब हुई, हेल्प पे अभी तक असर है और पोस्ट कोविड जैसी प्रॉब्रम्स उनको आ रही हैं, तो दिनचर्या में ऐसे कौन से योग आसन वो करें जिससे वो इन सब चीजों से ट्रॉमा से बहार आ सके, चीजें उनकी जल्दी से आसानी से ये पोस्ट कोविड वाली खत्म हो सके, लेकि सबसे बड़ा कारण तो है कि लोग एक परिवार में स्तिमित होगे रहे हैं, कि लोग τον है कि लोग एक को एका मैं अपा स वे टाइ से अड़ूंता था, क्षरिं जा ये लोग तहाँ जाई एक कि लोग कोना था, हो इस जल्हाँ आगा उनकी स्वनाता है कि लोग के हाँ तो आपको पेलोग तो एक रूंता है दो कि ये उन उनकी होग उनकी तो कि एणा प्राहजी से निफ परहाज निछ ब़हाज़ा इस देख निफर नेगए निफ फिर दो फिर नेख लिए युबड टी फिर टार्टो दो आनप ठांधिक बेख आटाए परिवार निकाल युष तो निकलने तो आपको बाहण निकले। तो उननों कुछ भी नहीं हुआ आपको बतारो है हमारे योग से जोड़ लोग के ट्रेश्टी जुरो परसेंट हुई है जरकि हमा पास 80, 85, 90 साल तक के लोग जुड़ो हैं लेकि प्रकाश्यन आपको यह करना है वही उनके परिवारा लोग को काफी नुपसान हुआ तो झाल पर ले अपटो साइन से तो परिश्वास करना है इसका पालन करना है और जीवन वे उतार एछवे उनके ज्यक्तष जिवारा पादेंटेंगे मैं जरूर चाहुंगी कि हमारे लोग ज़ायों के बताज यह योग अश्मान झाला है गरे तो प्रकाश्ण के बतादें पर चंड कैसे करना है अपने हाथ इस से रख लिया सांस मिने लिए ओम में तीन शब्द मिलें आ और मा थर्टी थर्टी और फॉर्टी पर्शंट जा मा शब्द आगा तो होट को बंद कर देंगा ये धार्मी शब्द नहीं है इसके आगे आपको अहलों बनों बताया है इसको करना है ब्रहामरी करना है जो मारजरियासन बताया है वो करना है साइकिलिंग आपको करना है, पेट पिलेट के अपने भजजंगासन कर लिया, ये भी इतना आभी करता है, कुई भी व्यक्ति, अच्या जितनी ये मैं चीज बताईए ना, ये कोई छोटे से लेकर बड़ा व्यक्ति भी कर सकता है, यसी मैं आपको सूरिनम अश्कार ने करते हैं, हार्ट प्रोब्लम बाले आगे ने कर सकते हैं, वह से लोग उसको मनाई हो जाती है, ये जनरल चीज मैं आपको पताईए, इतनी भी आप करते हैं, तो आपको कुछ भी नहीं होगा, और फिर भी आपको कभी मेरी जुरत पढ़ती ही, तो मैं आपकी सेवा देने के निशुन को तियार वेठा हूं, लेकि आना आपको पढ़ेगा, लाव लेनिग आगे आपको पढ़ना पढ़ेगा, तो हम जो इश्वा ने हमके जिन गीती है, हम एक क्वालिटी लाइफ, एक शांदार जिन की जीने के हगदार है, वहां तक हम पोस्ट सकते हैं, उसके पढ़ेगा, योग आपको करना पढ़ेगा, डाइट फॉलो करनी पढ़ेगी, और विश्वास कीजे कि आप हमेशा स्वस्त रहेंगे, आपको कभी कुछ नहीं होगा, यूही देखते रहे है दखल लिउस, कल फिर मिलेंगे आपसे, किसी एक नए सक्ष और नए सक्षियत क रिशी, ये पढ़ेची क्या बोल रहे है? कह रहे हैं कि मुझे तुम्हें जिन्दिगी के सभी खत्रों से बचाना है, फिर तो मेरी लाइख खत्रे में है, क्योंकि जो कॉक्रोट से ड़ज जाए, वो मेरी क्या रक्षा करेगा? वो कॉक्रोट छोड़कर, तुम्हारी पूरी लाइफ एक दम से क्योर है? स्मार्ट लोगों की क्लियर है प्रायरिटी, बगी सब बाद में, फोरेवर वाले रिलेशन्शिप से पहले, L.I.C. गाउं से शेहरों ता, व्यापार से उद्योगों ता, राज़्टीती से कूटनीती ता, दखन नियूद, आप क्या हत्ता? आप देख रहे हैं, दखन नियूद